पूश्चन है सबसे पहला तो गोरवसेन का वो पूछ रहे हैं सब टीए में जो डूटी होती है वो रेगुलर होती है क्या या पार्ट टाइम होती है और NCC का क्या वेनिफिट मिलता है टीए के अंदर अभि मैं आपको सबसे पहली चीज ये बता देता हूं कि तो टीए की भरती होती है वो open rally की तरह सेम होती है पहले क्या था की भरती पार्ट टाइम होती ही जिसका आपको छह महीने का पेमेंट नहीं मिलता था अभी क्या हुआ है वो बुलकुल रेगुलर आर्मी की तरह उसको कर दिया गया है जिसमें पूरा आप आल टाइम डूटी करोगे पूरा बारा महीने और इसमें जीडी और ट्रेडमेंट के लिए अगर आप भरती देखते हो तो इसमें आपका कोई भी टेस्ट नहीं होता है आपको फिजिकल देना है फिजिकल के बाद आपका मेडिकल होगा मेडिकल के बाद आपका डॉकोमेंट वेरिफिकेशन होगा डॉकोमेंट वेरिफिकेशन के बाद आपके घर पर सीधा इसका जोइनिंग लेटर आएगा और आप जोइनिंग के चले जाओगे अगर इसी में आप टेकनिकल या फिर किलर्क के थुरू भरती देखते हो तो उसके लिए आपको एक रिटन एक्जाम के थुरू निकलना पड़ेगा जिसका आपको NCC का बेनिफिट NCC का जो वेनिफिट होता है आपको टेकनिकल और किलर्क में मिलता है उसमें टेकनिकल में आपको NCC C Certificate होता है आपको 15 नमबर, B होता है तो 10 नमबर, A Certificate होता है तो 5 नमबर अगर वहीं आपने NCC C Certificate के साथ रिपब्लिक डे कैम्प किया हो तो उसमें भी आपका कोई भी रिटन एक्जाम नहीं होता है डारेक्ट आपको जोनिंग मिल जाता है अच्छा दो का अगर किसी ने C Certificate के साथ RD कैम्प किया है तो उसको एक्जाम ही नहीं देना बढ़ता कोई भी एक्जाम नहीं सीधा डारेक्ट भरती घर पर जोनिंग लेटर आएगा जोनिंग लेटर लेकर आपको ट्रेणिंग के लिए पहुंचाना है अपना यूनिट मैं सभी भाईयो या बहन जो भी हैं सभी से कहना चाहता हूँ कुछ भी आर्मी से लेकर आपको कुछ भी एक भी परशेंट कुछ भी डाउट है तो आप बिना सोचे समझे डारेक्ट कमेंट बॉक्स में डाल दे जितनी भी मेरे से हल्प होगी गगंदी भाई से हल्प होगी हम दोनों मिलकर आपकी पूरी हल्प करेंगे कुछ भी आपके दिमाग में डाउट ने रहना चाहिए क्योंकि वो डाउट ही ऐसा चीज़ होता है जो आपको सक्सेस्फुल होने से रोकता है इसलिए कोई भी डाउट दिमाग में लेकर नहीं चलना है हर किसी डाउट को बिना सोचे समझे डाउट कमेंट वक्स में डालना है और पूछ लेना है डाउट जैसे ही मेरे को दोबारा टाइम मिलेगा गगंदी भाई बोलेगा हम दोबारा इंटर्व्यू करेंगे और दोबारा सारी इंफोर्मेशन आप लोगों तक पहुचा देंगे